दंश कोशिका हाइड्रा की भेदक या सेल्स के समान ही होती है। इनमें अंतर इतना होता है कि इनके धागे में बट का अभाव होता है। प्रत्येक दंश कोशिका गोलाकार या अंडाकार होती है और इस कोशिका में एक बड़ी दंशिकाएं पाई जाती है जिसके तरफ साइटोप्लाज्म पाया जाता है। जो साइटोप्लाज्म है उसमें सारे ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है, गोल्गी कॉम्प्लेक्स है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, राइबोसोम्स, ये सब पाए जाते हैं। केंद्रक इसमें बिल्कुल आधार की तरफ या बेस की तरफ नीचे की तरफ एक साइड में होता है, क्योंकि कैप्सूल पूरी बॉडी को घेरे रहता है। इसके नीचे अधर भाग में कोशिका के अधर भाग से एक संकुचनशील पेशी तंतु होता है जो सर्पिकल सर्पिलाकार होता है, जिसे लेसो कहते हैं। ये कोशिका के दग से जब कोशिका बाहर दागी जाती है तो ये दंशिका या निमेटोसिस्ट को बाहर जाने से रोकता है। तो कोशिका के स्वतंत्र सिरे पर एक स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर होती है जिसे निडोसील कहते हैं। इसके अंदर की तरफ कैप्सूल में 20 से 21 की तरफ माइक्रोट्यूब्यूल्स पाई जाती है जो नीडोसील के बेस पार्ट है वहाँ तक फैली रहती है। नीडोसील दंश कोशिका के बाहर निकलने के लिए या दगने के लिए जिम्मेदार होती है, इसे इसलिए इसे ट्रिगर भी कहते हैं। दंशिका या निमेटोसिस्ट एक बहुत ही जटिल ऑर्गन होता है। इसका मेन जो पार्ट है वो कैप्सूल होता है। कैप्सूल के ऊपर की तरफ ऑपरक्यूलम या एक ढक्कन की तरह स्ट्रक्चर होती है और इसके अंदर की तरफ स्पाइंस के समान एक स्ट्रक्चर पाई जाती है।
इसका जो स्पाइंस होता है वो अंदर की ओर से खोखला और नुकीला होता है, जिसमें बेस स्पाइंस पाए जाते हैं जिसे बार्ब्स कहते हैं। इस कैप्सूल में एक विषैला पदार्थ भरा रहता है जिसे हिप्नोटॉक्सिन कहते हैं। यह हिप्नोटॉक्सिन प्रोटीन और फिनॉल का मिक्सचर होता है। दंश कोशिकाओं का दगना या डिस्चार्ज ऑफ निमेटोसिस्ट। दंश कोशिकाओं को जब भी दगना होता है तो उसके लिए इसमें जो ऊपर की ओर एक स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर नीडोसील पाई जाती है, वो इसके लिए बहुत आवश्यक है। जब भी कोई फूड पार्टिकल इस नीडोसील के पास में आके इसको उत्तेजित करता है, उस वजह से ये दंश कोशिकाओं पे जो कैप्सूल होता है उसमें एक प्रेशर डेवलप होता है और ये कोशिकाएँ दग, दाग दी जाती है या डिस्चार्ज हो जाती है। इवानजॉफ और यानागिनेता साइंटिस्ट जो थे, इनके, इनका कहना था कि जब कैप्सूल में जल प्रवेश कर जाता है तो उससे उसका कैप्सूल के अंदर प्रेशर बढ़ जाता है और इससे ये दग जाती है। जबकि पाइकेन और रॉबसन के अनुसार कैप्सूल में जो जल होता है उसमें जो उपस्थित पदार्थ होते हैं वो इसको फुला देता है और इसी से कोशिकाएँ दग जाती है। कोशिकाएँ के दगते समय ऑपरक्यूलम खुल जाता है और झटके के साथ जो कुंडलित धागा होता है, कॉइल्ड स्ट्रक्चर जो होती है, वो बाहर निकल जाती है। एक बार दगने के बाद यह धागा वापस दंशिका या सेल्स के अंदर नहीं जाता है और ये कोशिकाएँ बेकार हो जाती है और इन कोशिकाओं को गिरा दिया जाता है या इनका स्वतः ही डाइजेशन द्वारा इनको समाप्त कर दिया जाता है और उसकी जगह एक नई सेल्स ले लेती है। पॉलिप स्टेज जो होती है वो अपने स्पर्शक पानी में घुमाता रहता है और जब इन स्पर्शक या टेंटिकल्स के संपर्क में कोई भी फूड पार्टिकल्स आते हैं तो दंश कोशिकाएँ दग जाती हैं और सारे टेंटिकल्स में जो दंश कोशिकाएँ होती हैं वो एक साथ दबती हैं, जिससे जो विषैला पदार्थ हिप्नोटॉक्सिन होता है जो कि फिनॉल और प्रोटीन का मिक्सचर होता है वो उस फूड पार्टिकल्स पे आता है, जिससे कि वो अचेत हो जाती है। और ये दंश जो फूड पार्टिकल है वो टेंटिकल की सहायता से मुख में रख लिया जाता है। जैसे ही उस फूड पार्टिकल्स को या जो छोटे छोटे जंतु होते हैं वो हाइपोस्टोम या माउथ में पहुँचते हैं तो इसकी बॉडी के जो गैस्ट्रिक भाग होते हैं उसकी दीवार से जूसेस का सिक्रीशन भी होता है और पेरिस्टेलिक मूवमेंट होने लगता है, जिससे कि भोजन ऊपर नीचे होता है और वो गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी में चला जाता है।
Obelia की कॉलोनी की जो गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी है, वो न्यूट्रिटिव मसल्स या पोषक पेशी कोशिकाओं के द्वारा बनी होती है। ये कोशिकाएँ लंबी और कॉल्यूमिनर होती हैं और इनके कोशिकाओं के अग्र सिरे पर सूडोपोडिया या कूटपाद बनाने की क्षमता होती है। जैसे ही फ़ूड पार्टिकल्स इसमें जाते हैं, ये कूट पाद या जो बनते हैं सेल से, ये फ़ूड पार्टिकल्स को अपने अंदर ले लेते हैं। तो इस पॉलिप स्ट्रक्चर में दो तरह का पाचन पाया जाता है, अंतःकोशिकीय पाचन मतलब इंट्रासेल्यूलर डाइजेशन और एक्स्ट्रा सेल्यूलर या बाह्य कोशिकीय पाचन। पकड़े गए शिकार को क्रमांकुंचन की गति द्वारा जब गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी में पीसा जाता है तो ये छोटे छोटे टुकड़ों में इस फूड पार्टिकल्स को तोड़ दिया जाता है। और जब ये छोटे छोटे फूड पार्टिकल्स में टूट जाता है तो जो न्यूट्रिटिव मसल सेल्स होती है उसमें जो सूडोपोडिया बनते हैं वो इस फूड पार्टिकल्स को पकड़ करके अपने अंदर ले लेते हैं, जहाँ फूड पार्टिकल्स में भोजन का पाचन कर लिया जाता है। अतः इस तरह का पाचन अंतःकोशिकीय पाचन कहलाता है, क्योंकि ये पाचन कोशिका के अंदर होता है। शेष भोजन के कण जो है वो पाचन जठर वाहिनी गुहा में होता है। गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी में जाइमोजन सेल्स जो होती है वो क्षारीय प्रोटियोलाइटिक एंजाइम सिक्रीट करती है, जिससे फूड पार्टिकल्स का रासायनिक विघटन या केमिकल्स के द्वारा उनका पाचन शुरू हो जाता है। गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी में और भी एंजाइम्स पाए जाते हैं जो ग्लैंडुलर सेल्स के द्वारा सिक्रीट होते हैं। गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी का जो माध्यम है वो पहले एल्केलाइन होता है, फिर एसिडिक होता है, फिर वापस एल्केलाइन माध्यम होता है, जिससे कि फूड पार्टिकल्स का डाइजेशन होता रहता है। ये पाचन जो है वो विकसित प्राणियों की पाचन की तरह ही होता है और जो अंतःकोशिकीय पाचन है वो प्रोटोजोआ प्राणियों के समान होता है। पचा हुआ जो भोजन है वो पेशी कोशिकाओं द्वारा विसरण विधि द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। आवश्यकता से अधिक भोजन जो होता है वो ग्लाइकोजन के कणों के रूप में या फैट पार्टिकल्स के रूप में इसमें पोषक कोशिकाओं में संचित कर लिया जाता है। इजेशन या बहिक्षेपण पॉलिप में बिना पचे हुए भोजन का बहिक्षेपण या इजेशन के लिए कोई अलग से मुख द्वार या अलग से कोई द्वार नहीं होता या छिद्र नहीं पाया जाता, अतः बिना पचे हुए भोजन का बहिक्षेपण मुख द्वार द्वारा ही होता है। नेक्स्ट है मेडुसा में पाचन।
मेडुसा Obelia कॉलोनी का स्वतंत्र जीवक या फ्री जॉइट्स है। यह अलैंगिक रूप से ब्लास्टोस्टाइल से विकसित होता है। यह एक घंटी के आकार की स्ट्रक्चर है जो दिखाई दे रही है, जिसके सेंटर में एक चौकोर माउथ होता है जिसे मैन्यूब्रियम कहते हैं। इसका पाचन तंत्र भी सुविकसित होता है। इसका मुख चौकोर होता है और स्वतंत्र सिरे पर पाया जाता है। मैन्यूब्रियम जो है पीछे की ओर एक चैम्बर में खुलता है जिसे गैस्ट्रिक पाउच कहते हैं। इस गैस्ट्रिक पाउच में चारों ओर रेडियल कैनाल पाई जाती है। रेडियल कैनाल फिर एक सर्कुलर कैनाल में खुलती है। मेडुसा भी पॉलिप की तरह ही कार्निवोरस और प्रीडेटरी एनिमल है, मतलब ये मांसाहारी व शिकारी प्रवृत्ति का जंतु है। मेडुसा में कॉन्ट्रैक्टाइल टेंटिकल्स पाए जाते हैं जिनमें दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं। दंश कोशिकाओं का फंक्शन पॉलिप की तरह ही होता है, जिनकी सहायता से ये भोजन को पकड़ते हैं या शिकार को पकड़ते हैं। भोजन को फिर ये गैस्ट्रिक पाउच में जाता है। गैस्ट्रिक पाउच में न्यूट्रिटिव सेल्स का स्तर पाया जाता है। इनमें ग्लैंडुलर सेल्स भी पाई जाती है जो पाचक रसों का सिक्रीशन करती है। इनमें भी पॉलिप की तरह डाइजेशन जो है अंतःकोशिकीय एवं बहिःकोशिकीय होता है, एक्स्ट्रा सेल्यूलर और इंट्रा सेल्यूलर। पचे हुए भोजन का डिस्ट्रीब्यूशन जो है रेडियल कैनाल के द्वारा वृत्ताकार या सर्कुलर कैनाल में होता है। फर्स्ट माउथ से भोजन जाता है वो गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी में, फिर रेडियल कैनाल में, रेडियल कैनाल से सर्कुलर कैनाल में, और बिना हुआ पचा हुआ भोजन मुख के द्वारा बाहर निकल जाता है। तो इस तरह से हमने आज सिलेंट्रेट्स के एनिमल में पाए जाने वाले डाइजेशन के बारे में पढ़ा कि किस तरह से Obelia के पॉलिप और मेडुसा में पाचन होता है।